नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज 28 वर्ष की महिला कैथली का अध्ययन करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है। वर्तमान समय में ये घर पर है, आगे के जीवन के बारे में जानना चाहती हैं और पारिवारिक ज़िंदगी कैसी चलेगी इस महत्वपूर्ण विषय पर जानना है और संतान प्राप्ति के सुख के विषय में भी जानना है। संतान हो नहीं पा रहा, आगे बेटे का सुख मिलेगा या बेटी का, ये इनके मूल नैतिक प्रश्न है। तो आप बिल्कुल चिंता ना करें, आपके क्वेश्चंस को हमने सुन लिया है, समझ लिया है। अब बताने का कोशिश करूंगा, जो भी आपके हाथ पर पॉजिटिविटी होगी, जो भी आपके हाथ पर नेगेटिविटी होगी, हर विषय पर बात करेंगे। और आज का डिस्कशन इस मायने में होगा कि काफ़ी जन मेरे से पूछते हैं कि संतान प्राप्ति कब होगी, अब बेटा होगा या बेटी होगी। देखिए, यहाँ पर दो मूल प्रश्न हो जा रहे हैं। संतान प्राप्ति के सुख के लिए काफ़ी ज्योतिषाचार्य हाथ देख के बहुत प्रकार की टिप्पणी करते हैं, लेकिन मैं अगर आपको एग्जैक्टली मैं बताऊं, थोड़ा सा वेट करिए, बताता हूं इसका रियलिटी क्या है, क्योंकि मैंने काफ़ी हाथ देखा है और काफ़ी रिसर्च करने के बाद ये बात मैं आपके समक्ष कह रहा हूँ। बहुत कम केसेस में ही ये पता चल पाता है कि आपके हाथ से आपको संतान बेटा होगा या बेटी। पहले तो इस प्रश्न का आप उत्तर समझ लो, क्योंकि स्पेशली संतान प्राप्ति का सुख होता है, बेटे या बेटी का सुख नहीं होता है। समझ गए ना? संतान में बेटा बेटी दोनों आता है और भेदभाव हम हम लोग करते हैं बेटे या बेटी में, ईश्वर नहीं करते। इसलिए बेटे बेटी के लिए कोई भी उत्तर आपके हाथ से नहीं मिल पाता है। हाँ, संतान प्राप्ति के लिए ज़रूर आपको कुछ बताया जा सकता है आपके हाथ के माध्यम से, लेकिन 50% ही एक्यूरेसी के साथ। इसका कारण है क्योंकि 50% तो आपके हस्बैंड के हाथ से पता चलेगा। अगर प्रॉब्लम्स आपके हस्बैंड में रही तो फिर आप वहाँ से जज कर लो, अगर प्रॉब्लम आप में है तो आप यहाँ से जज कर लो। अब ये रेखा कहाँ पर होती है? तो देखिए, मूल रूपेण इसकी कोई रेखा होती नहीं है। इसको हम दैनिक कंसेप्ट से समझते हैं। बहुत लोग ये कहते हैं कि थंब पर रेखा रहता है, बहुत लोग कहते हैं यहाँ पर रेखा रहता है, बेटे बेटी सबका रेखा रहता है। भैया आप बहुत ज्ञानी हैं, आप भेदभाव कर रहे हैं बेटे और बेटी में, तो आप करते रहो, हमारा वो कार्य नहीं है। या ना यहाँ पर कोई रेखा रहती है और ना ही बृहस्पति, ना ही थंब पर कोई रेखा रहता है। अब इसको हम लॉजिकल वे में इस तरीके से समझते हैं, अगर किसी बृहस्पति, अगर किसी व्यक्ति का बृहस्पति गड़बड़ है तो उसको वैवाहिक जीवन में तनाव उत्पन्न होगा। तो संतान समय पर ना हो पाना भी एक बहुत बड़ा तनाव है। तो अगर किसी व्यक्ति को संतान सुख की प्राप्ति में कमी आ रही है तो बृहस्पति अगर उसके हाथ पर गड़बड़ है तो निसंदेह उसका उपाय करने के बाद आप उस सुख की प्राप्ति को कर लेते हैं। पहला।
दूसरी, कभी कभार जीवन रेखा पर राहु रेखा अवस्थित हो तो ये भी आपके जीवन में एक दैनिक समस्या को बताता है। तो दैनिक समस्या संतान प्राप्ति के सुख में भी आ सकती है, जिसकी वजह से आप तनाव में रह सकते हैं। दो महत्वपूर्ण कारण। तीसरी ओर अगर मैं बात कर लूं, अगर ये देखना है कि संतान प्राप्ति होगी कि नहीं, तो शुक्र को देख लीजिए। महिला की हथेली है, शुक्र को देख लीजिए। पुरुष की हथेली है, शुक्र को देख लीजिए। शुक्र वैवाहिक जीवन के सुख को देता है। वैवाहिक जीवन का सबसे बड़ा सुख संतान प्राप्ति का सुख होता है, तो आपको संतान प्राप्ति का सुख मिलेगा। चंद्रमा प्रबल तो डेफिनेटली मिलेगा। तो आपके हाथ से भी चंद्रमा और बृहस्पति प्रबल, चंद्रमा और शुक्र प्रबल है तो आपको सुख मिलेगा, भले ही विलंब हो रहा है लेकिन मिलेगा ज़रूर। हाँ, जो गड़बड़ी है इसके लिए जैसे आप उपाय करेंगे सार्थकता के साथ, आपको ये महसूस होने लगेगा कि आपके जीवन में अब इसका सुख आपको मिलने लगा। तो जी हाँ, आप बिल्कुल टेंशन ना लें, आप बिल्कुल समस्याजनक ना रहें, बिल्कुल दिमाग में बातों को ना चलाएं, आपको संतान प्राप्ति का सुख बेशक मिलेगा, हंड्रेड परसेंट मिलेगा। जो भी नेगेटिविटी इसके लिए अपन उपाय कर देंगे। इसके उपरांत अगर मैं पॉजिटिव चीज़ की बात कर लूँ तो वो भी आप देखिए थोड़ा सा। आपका हाथ बहुत ज़बरदस्त है। ऐसी महिलाएं अपने हस्बैंड के लिए, अपने पति के लिए और अपने पिता के लिए बहुत भाग्यशाली होती है। अब देखिए इतनी चमत्कारी भाग्य रेखा जो कि बिल्कुल सामान्य नहीं है, भाग्य रेखा बेहतरीन है। आगे भी ये भाग्य रेखा चल रही है तो भाग्य रेखा में कोई कमी ही नहीं है। बहुत आला दर्जे की ज़बरदस्त भाग्य रेखा, दो तीन ब्रांचेस के साथ है, तो सरकारी क्षेत्र से भी धन लाभ होता है। अगर मैं आगे देखूँ तो ये सूर्य रेखा भी बेहतरीन है, बेहतरीन सूर्य रेखा। इस प्रकार की सूर्य रेखा हो तो फिर कहाँ टेंशन है, ट्रायंगल्स के साथ है, क्या बात है, क्या बात है। इस प्रकार की सूर्य रेखा भी बड़ी ज़बरदस्त है। ये सब लाइनिंग मैं इसलिए ड्रॉ कर रहा हूँ क्योंकि आपको मैं समझा पाऊँ कि ऐसा कोई भी लाइन नहीं होता संतान प्राप्ति के सुख हेतु, इसलिए आपको ये सोचने और समझने की आवश्यकता भी नहीं है। अब अगर मैं आगे विचार कर लूँ और क्या चीज़ें हैं, तो यहाँ पर से आप देखोगे तो बुद्ध रेखा बहुत ज़बरदस्त है। इस प्रकार की बुद्ध रेखा हो तो फिर कहाँ टेंशन है, फिर कहाँ समस्या है। गजब की बुद्ध रेखा है ये, बेहतरीन बुद्ध रेखा। बुद्ध रेखा है तो आप आगे चल के व्यापार भी कर सकती है, आगे चल के आप व्यापार में भी अपनी संलिप्तता को दिखा सकती है। यहाँ भी देखिए बुद्ध रेखा बहुत शानदार, बहुत बेहतरीन, ये एक बढ़िया सा मनी ट्रायंगल बना है। तो जीवन में जब धन चाहिए तब आ जाएगा, धन को लेके कभी दिक्कतें नहीं रहती, कभी दिक्कतें नहीं रहती, ये मैं देख पा रहा हूँ। गजब का बुद्ध रेखा है, बेहतरीन बेहतरीन बुद्ध रेखा है। अगर आगे आप देखेंगे तो जीवन रेखा पर प्रगति की रेखा ये जीवन में प्रोग्रेस और त, और तरक्की को बताती है, नो डाउट। मंगल रेखा बहुत शानदार है, गजब की है। बृहस्पति पर भी स्क्वायर बने हैं, ये भी आपको बेनिफिट कराती है। और लगभग लगभग इनके सारे ही प्लैनेट्स अच्छे कंडीशंस में है, तो ये भी एक प्रकार की राजयोग कारक स्थिति है। इस केस में भी जातक का जीवन बहुत कंफर्टेबिलिटी के साथ बीतता है, इस बात में भी कोई संदेह नहीं है। कंफर्टेबिलिटी, अच्छे परिवार से हैं आप, जीवन अच्छे तरीके से यापन करती, ये सारी चीज़ें मुझे आपके हथेली बता रही है एवं समझा रही है। तो ये तो चीज़ हो गया पॉजिटिव, पॉजिटिविटी अच्छी है। अगर आपने सार्थकता के साथ प्रयास किया तो बड़ी नौकरी भी आपको मिलेगी, नो डाउट।
बड़ी नौकरी में भी आपको सफलता मिलेगी, नो डाउट। आप बड़ी उच्च अधिकारी के रूप में अपने आप को देख सकती है, नो डाउट। ये चीज़ मैं आपके हथेली के माध्यम से देख पा रहा हूँ एवं समझ पा रहा हूँ। ये बात हो गई। अगर मैं आगे देख लूँ और क्या नेगेटिविटी, तो पॉजिटिविटी तो मैंने बता दिया। अब नेगेटिविटी अगर आप देखोगे, समझोगे, गहराई पूर्वक समझना, नेगेटिविटी है मानसिक तनाव को लेकर चीज़ें हथेली पर ज़रूर अवस्थित है। तो मानसिक तनाव को लेकर क्या चीज़ें अवस्थित है आप ये देखिए, तो जीवन रेखा पर हल्का सा मुझे ये हल्का सा यवा आकृति हल्का सा बना हुआ है, बहुत बड़ा नहीं है, चूंकि ये एक प्रोग्रेस लाइन थी, यहाँ से इसको कवर अप किया है, तो ये एक तनाव को बताती है और स्पेशली तनाव जो है ना, ये आपकी राहु रेखा दे रही है। तो इस केस में मैंने पहले ही बताया है, कोई पारिवारिक तनाव, मानसिक तनाव, ये सब जीवन पर आ सकता है, तो इस प्रकार के तनाव से आप ज़रूर गुजर रही हैं। उस प्रकार के तनाव से आप बेशक गुजर रही हैं, क्योंकि राहु रेखा एक तनाव को बताता है और तनाव है तभी जीवन पर जीने में थोड़ी परेशानी होती है। माइंड रेखा पर भी हल्का यवा आकृति है, ये भी सर्टन समस्या, सर्टन प्रॉब्लम्स को बताता है। तो देखो, आपको ज़्यादा टेंशन लेना नहीं है लाइफ में, ज़्यादा टेंशन लेके जीवन में कुछ होता भी नहीं है, टेंशन लेना भी नहीं है। जो उपाय दूंगा, आपका डायग्नोसिस हो चुका है, आप वो कर लेना। आपके जो भी तनाव है, पारिवारिक दिक्कतें हैं, वो सारे खत्म होते हुए नजर आएंगे। आपको बिल्कुल चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। चलिए, ये तो हो गई बात। थोड़ा बृहस्पति जरूर गड़बड़ है, ये भी एक पारिवारिक तनाव को देता है, ये भी एक पारिवारिक परेशानी को देता है, तो ज़्यादा परेशान ना हो, ज़्यादा दिक्कत ना हो। इसके लिए ज़रूरी है कि आप अपने दिमाग को अस्थिर रखें, आप ज़्यादा विचलित ना हो, क्योंकि आपके दिमाग में बहुत प्रकार की चीज़ें चलती रहेंगी जो आपको विचलित करेगी, जो आपको तनाव देगी। अभी तो ये होगी नेगेटिविटी, पॉजिटिविटी। हाँ, ज़्यादा भावुकता की वजह से भी चीज़ों को आप बहुत ज़्यादा सोच सकते हैं, चीज़ों को लाइटली लेने का कोशिश करें, ज़्यादा सोचे ना, सोचने से कुछ नहीं होता, सोचने वाली बात नहीं होती जीवन में, जिसको आप लेकर टेंशन लेंगे तो ज़्यादा परेशान होकर कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि जो व्यक्ति इमोशनल होते हैं वो थोड़ा तनाव में ज़रूर रहते हैं, वो थोड़ा सा इरिटेशन ज़रूर महसूस करते हैं। चलिए, अभी जीवन रेखा से आगे के लाइफ को अपन क्लियर करेंगे। तो ये हो गई माइंड रेखा, ये जीवन रेखा। हाईली इंडिपेंडेंट, ऐसे व्यक्ति बहुत ज़्यादा इंडिपेंडेंट होते हैं, इंडिपेंडेंसी के साथ कार्य करते हैं, जीवन पर आगे बढ़ने का प्रयास करते हैं। थोड़ी सी ये देख लीजिए, राहु रेखा है। शुरुआती दौर में हल्का फुल्का दिक्कत रहा होगा, पढ़ाई लिखाई के एज में थोड़ी सी प्रॉब्लम्स आई होगी। बाद बाकी ये प्रगति की रेखा है, ये लगभग आपके 20 वर्ष के आसपास है। तो 20 वर्ष की आयु से आप इंडिपेंडेंट हो गई हैं। ये 22 वर्ष में, ये एक 26 वर्ष में है, ये एक 32 वर्ष के आसपास है, ये छब्बीस अट्ठाईस वर्ष में था, 30 वर्ष में था, आगे भी जीवन रेखा ठीक। 30 वर्ष के बाद थोड़ा सा एक इरिटेशन है और हल्का तनाव आ सकता है, तो खैर अभी ही इसका उपाय कर देंगे। फिर एक ये प्रगति की रेखा मान लो, ये लगभग आपके 38 वर्ष के आसपास, फिर एक 40 में, 42 में है, आगे मैं देख लूँ तो फिर एक लगभग आपके 44 में, आगे भी जीवन रेखा बढ़िया। तो लगभग 36 वर्ष की आयु के बाद आपके जीवन रेखा में स्मूथनेस है, आगे भी जीवन रेखा बढ़िया दिख रही है। यहाँ से भी एक बहुत ज़बरदस्त आपकी प्रोग्रेस लाइन है, जो कि लगभग लगभग आपके 55 में, आगे भी जीवन रेखा में कोई कमी नहीं है।
जीवन रेखा इस प्रकार यात्राओं के साथ चल रही है तो यात्राएँ जीवन पर होती हैं। थोड़ी सी यहाँ पर जीवन रेखा धूमिल दिख रही है, तो महज अभी उनतीस वर्ष की आयु, ये साठ वर्ष के बाद की बात है। अगर उस समय कुछ ऐसा होता है तो मैं इसका आपको निराकरण कुंडली देख के ज़रूर बता दूंगा, चूँकि यहाँ पर हल्की सी एक गड़बड़ी है जो कि लगभग साठ वर्ष के बाद है। आगे भी ये सब यात्रा के लाइन्स है, कुछ ट्रायंगल्स है जो नेगेटिविटी दूर कर रही है। मंगल रेखा शानदार है, इस प्रकार की मंगल रेखा हो तो फिर कहाँ दिक्कत है। इस प्रकार की मंगल रेखा आपका बचाव ही कराती है, नो डाउट। अगर मैं देख लूँ तो यहाँ पर ये देख लीजिए आप, लग्जूरियस लाइफ के पूरे योग बने हैं, वो तो आपका रहेगा। मनी मैनेजमेंट प्रबल है, जब भी जीवन पर पैसे चाहिए आ ही जाते हैं। मनी मैनेजमेंट को लेकर भी कोई दिक्कत नहीं है। थोड़ा सा यहाँ पर से ही पारिवारिक स्ट्रेस रहता है जो कि सामान्य है। शुक्र प्रबल है तो कंफर्टेबल लाइफ रहेगी। हाँ, थोड़ी पारिवारिक स्ट्रेस थी तभी तो थोड़ा आप स्ट्रेस में हैं। मंगल पर ये लाइंस जातक को ज़्यादा सोचने पर बाध्य करते, इंसान थोड़ा टेंशन लेते हैं, थोड़ा नहीं ज़्यादा ही लेते, तो ज़्यादा टेंशन लेने की आपको आवश्यकता नहीं है। ज़्यादा टेंशन लेने से क्या होगा? शुक्र मंगल प्रबल है तो इस केस में कंफर्टेबल लाइफ तो रहती ही है। कंफर्टेबिलिटी में तो इस केस में भी विशेष दिक्कत नहीं होता, विशेष तनाव नहीं होता। अगर मैं थंब देख लूँ, स्ट्रांग थंब है, व्यक्तित्व बहुत शानदार है, ऐसी महिलाएं किसी का सुनना पसंद नहीं करती और युवा आकृति जही भी सपोर्ट चाहिए मिल जाएगा। थोड़े टेंशन के लाइन ज़रूर है, इंसान थोड़ा दिमाग विचलित इनका ज़रूर रहता है, सोचते रहते हैं, बट ये आपकी थंब पर ये लाइंस डिज़ायर्स को इंडिकेट करते हैं, महत्वाकांक्षी है। ट्रायंगल्स हैं जो और महत्वाकांक्षी नेचर को बढ़ा रही है और बेहतरीन थंब है, तो व्यक्तित्व बहुत शानदार, समझदारी के लोग काफ़ी अच्छी है, समझदार है। इसके बाद देखा जाए तो थोड़े इंट्रोवर्ट है, बहुत ज़्यादा मान के चल लो आप, लेकिन दिल की बड़ी अच्छे, दिल में कोई किंतु परंतु नहीं है। ये टेंड करी अच्छी धार्मिक आस्था, सैटर्न फिंगर लंबी है तो मेहनती है। सूर्य फिंगर हिम्मत को बता रहा है, बुध फिंगर फोर्सफुलनेस तक है, तो कम्युनिकेशन स्किल वाइज भी बहुत प्रबल। ऐसे जातक की वाक पटुता बड़ी अच्छी होती है। अगर मैं आगे देख लूँ तो ये कुछ आपके परोपकारी रेखाएं हैं, सबके लिए करना चाहती हैं। आपके स्क्वायर्स हैं तो ये स्क्वायर इंडिकेट करता है कि ऐसे व्यक्ति डेफिनेट समझ लो छत्तीस वर्ष के बाद अच्छा जीवन बिताते हैं। माइंड रेखा पर एक यवा आकृति है, लगभग तैंतीस से छत्तीस के बीच में सक्रिय है, तो इस एक तनाव का कारण बन सकता है। तो खैर अभी ही इसका रेमेडी हो जाएगा। कुछ ट्रायंगल्स हैं जो नेगेटिविटी दूर कर रहे हैं, ट्रायंगल्स हमेशा नेगेटिविटी दूर करते हैं। इसके बाद अगर देखा जाए तो ये इमोशनल लाइंस है, ज़्यादा थोड़ा इमोशनल तनाव में ज़रूर रहते हैं, तो ज़्यादा भावुक नहीं रहना है आपको। आगे देखा जाए तो विष्णु योग का फॉर्मेशन है, रूटीन को फॉलो करने वाले, बैलेंस अच्छा, दिल दिमाग के बहुत तंदुरुस्त है। यहाँ से दबाव है तो काफ़ी मेहनती। अगर आपने सार्थकता के साथ प्रयास किया तो आपको सरकारी नौकरी ज़रूर मिलेगी, चूँकि कुछ रेखाएं आपके हाथ पर इस कदर है कि आपको ये सरकारी क्षेत्र से धन लाभ ज़रूर कराती है। ज़्यादा कुछ अधिकारी ज़रूर बनते हैं, नो डाउट।
अगर मैं आगे देख लूँ तो यहाँ से कुछ विदेशी धरती से धनलाभ की भी रेखा बनी हुई है। लाइन ऑफ एजुकेशन अच्छा है, समझदार है, गजब की सूर्य रेखा बेहतरीन। यहाँ से भी एक सूर्य रेखा बढ़िया है, ट्रायंगल्स हैं, बहुत बढ़िया प्रॉपर्टी का सुख। छत्तीस वर्ष के बाद भी प्रॉपर्टी का उच्चतम सुख मिलता है। यहाँ से भी देख लो तो प्रॉपर्टी वाले परिवार से तो आप हैं, पारिवारिक दृष्टिकोण से बहुत स्ट्रांग है। यहाँ भी एक ट्रायंगल दिख रहा है, बड़ी भाग्यशाली है, एक रेक्टेंगल मान के चल लो आप। तो डिस्टर्ब शुक्र वाले ज़रूर है, मूड स्विंग जरूर होता है, पर बुध पे खड़ी रेखा है, दिमाग बहुत तेज है, सन मरकरी अच्छी है, तो बुद्धि विवेक से कार्य करते हैं, नो डाउट। ऐसे जातक बुद्धि विवेक से कार्य करते हैं, जीवन पर आगे बढ़ने के लिए सर्वदा हमेशा समर्पित रहते हैं। ये आप देख लीजिए दोनों मंगल कितना ज़बरदस्त है। तो इस प्रकार का मंगल हो तो जातक बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक, एनर्जी, पराक्रम, समर्पण, नो डाउट बहुत बेहतरीन दिख रहा है मुझे। दोनों मंगल बढ़िया है। चंद्रमा अच्छा है, ये कुछ लाइंस आपके हाथ पर बने हैं, तो ये थोड़ी यात्राओं को बताते हैं, तो आप ट्राई करेंगे तो विदेशी धरती से धन लाभ हो पाएगा। बाद बाकी ये भाग्य रेखा देख लीजिए कितनी बढ़िया है, ये बुद्ध रेखा कितनी शानदार, ये बुद्ध रेखा तो और आला दर्जे की, ये वाली बुद्ध रेखा भी कितनी शानदार है, मनी ट्रायंगल है, बहुत भाग्यशाली है। ये सब भी यात्रा के योग है, जीवन पर इस केस में यात्राएं बनी रहती हैं, नो डाउट। केतु पर्वत पर भी एक फिश साइन दिख रहा है, आकस्मिक धनलाभ, तो हथेली बड़ी शानदार है, ऐसी महिलाएं बड़ी भाग्यशाली होती है। तो ये था इनके हथेली का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद है लाइक कर दे, कमेंट कर, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप व्यक्तिगत रूप से मैं हस्त रेखा दिखा के सही जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं, हमारा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।